तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ AIMIM पार्टी जो के बिहार के बारे क्योंकि बिहार में अभी चुनाव में बहुत समय है 2025 में विधान सबा का चुनाव है लेकिन पार्टी अभी से ही काम करना शुरू कर चुकी है पार्टी काफी जमेनी अस्तर पर काम कर रही है और पार्टी के जितने भी लोग है बड़े बड़े नेता है वो बिहार के दोरे पर आते हुए नजर आ रहे है इसी बीच हैदराबाद से M.L. माजिद हुसेन साब बिहार की सरजमीन पर आये हुए है और यहां दौरा पर आए हुए कि किस तरीके से पार्टी के लोग यहां पर काम कर रहे हैं और सबसे बड़ा सवाल यह है कि यहां पर जो अभी पार्टी के अंदर जो जोशो जुरून है जो 2024 का इलेक्शन हुआ लोग सबाय का उसके बाद से और राना रंजेश सिंग पार्टी में अभी तक बने हुए हैं जिस तरीके से और यहां पर आप देख सकते हैं किस तरीके से राना रंजीत सिंग से और माजीद हुसेइन साथ की मुलकात हुई और राना रंजीत सिंग जो के काफी मजबूत इस्तिती में नजर आ रहे है पार्टी के अंदर और यहां पर मिटिंग हुई लोगों से मिलने जुलने का सिल्स कि यहां पर देख सकते हैं और उसके बाद से यहां पर मौझूद है और पार्टी किस तरीके से काम करें पार्टी के अंदर किस तरीके से लोगों को जोड़ा जाए और पार्टी का जो पॉलिसी या वो कैसे लोगों तक पहुंचाया जाए वह यहां पर माजीद हुसेन साफ जो कि आप पते हुआगा कि वह फर्स्ट टाइम हदराबाद से इमेले चुनकर आए हैं जब यह अभी कॉंग्रेस की सरकार हदराबाद में चल रही है और माजीद हुसेन साफ जो बैरि जब यह एमेले नहीं थे तो बैरिष्टर असदुद्दीन उवेसी साफ कहीं भी जाते थे उत्तर परदेश के अंदर बिहार के अंदर या अन्य जगों पर तो माजीद हुसेन साफ उस टाइम कॉर्परेटर वहां के हुआ करते थे और यह उनके साथ हमेशा नजर आते थे लेकिन अब यह विधायक हो चुके अभी भी नजर आते हैं और इनको बिहार की जिम्मेदारी दी गई है माजीद हुसेन साफ को और यह नहां के दोरे पर आए हुए सिमान चलके अंदर गए उसके बाद से बिहार के अलग अलग जगा पर जाने का काम किया और बिहार के अल किया है कि कैसे हम 25 में चुनाओं लेने को तयार रहेंगे और कैसे हमारी पार्टी का विस्तार किया जाए तो कहीं न कहीं पार्टी भी मजबूत इस्तिती में अभी चुनाओं के बास जैसे कि मैंने कहा कि 2024 का जब चुना हुआ पार्टी को कुछ खास सफलता तो नहीं मिली लेकिन पार्टी का एक चर्चा बहुत हुआ बिहार के अंदर, लोगों तक पहुचा पार्टी, घर घर तक पहुचा पार्टी, लोगों के जुबान पर पार्टी का नाम हाया, वह ऐसी सब सिर्फ एक हैदराबाद तक सिमित थे, और लोग इनको देखते थे, अलग अलग बढ़ाद में एक बड़ी पार्टी के तोर पर यह उभर सकती है इनको फ्यूचर दिख रहा है और बैरिश्टर असाद उद्दीन वेशी साथ को फ्यूचर दिख रहा है विहार के लोग भी इनको एक सेप्ट करते हैं कहीं नजर आ रहे हैं इसलिए क्योंकि जहां भी जा रह पार्टी के अंदर लोगों का जुना शुरू हो चुका है और इसी तरीके से हैदराबाद से जो वहां के नेता है वहां के मेले हैं वो ड़ूरे पर यहां पर बिहार के अंदर पहुंचे हों हैं माजिद हुसेन साब जो कि पाटी के एक बहुत ही अच्छे चेहरे माने जाते हैं और यंग निताओमिन की गिंती होती है फर्स्ट टाइम ये एमेले बने हैं और ये पाटी ने एक कॉर्पुडेटर को जमीन से उठा करके एमेले बनाने का काम किया इसी तरीके से विहार के अ तरीके से मेंट करते रहे, और पाटी के अंदर लोग जुरते रहे, और पाटी का इसी तरीके से विष्टार होता रहा, तो हम सब मिलकर, एक साथ हिंदू, मसलिम सब मिलकर के, हम कम से कम पाँच विधायक इस्से पिछली बार का काम आ गया था, लोगको तरफ से, इमाई evidence पाटी को लेकिन इस बार कम से कम पच्चास विधायक निकालने का हम काम करेंगे, हम सब मिल जुल कर काम करेंगे, तो कम से कम विहार के सरकार में हिस्सेदार बन सकते हैं, और मुसलमानों की एक अहम रोल हो सकता है, जिस तरीके से दरकिनार किया जाता है, उनको टिकट नहीं दिया जाता अगर दिया भी जाता तो बहुत कम दिया जाता और कोई अगर सीट जितकर कोई विधायक आते है तो उनको बड़े पोस्ट पर बैठाया नहीं दा जाता और उनको एक अहम रोल जिस तरीके से 14-15 परसंट की आबादी है उस तरीके से उनको बड़े पोस्ट नहीं दिये जाते हैं तो कहीं न कहीं जो मुसल्मानों पर अत्याचार किया जा रहा है या उनको दर किनार किया जा रहा है पुलिटिकल के हिसाब से राजनितिक के हिसाब से उनको राजनितिक में उनको राजनितिक में उनको उनके हिस्सदारे उनको नहीं दी जा रहा है जितनी उन अलग चेत्रों में गुमने का काम कर रहे हैं पार्टी का विस्तार करने का काम कर रहे हैं और पार्टी ने एक अहम जो उनको जिम्मदारी दी है वो भी निभाने का काम कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि पार्टी हमेशा इनके साथ खड़ी नजर आती है और पार्टी के ज पार्टी के अंदर नजर आ रहा हैं राना रंजीत सिंह का एक अहम मैं अक्सर वीडियों में कहा करता हूँ के राना रंजीत सिंह का जो अहम रोल। और इनके पिछे जो भी यूथ है वो चलने का काम करेंगे और जैसे कि मैंने बताया कि इस चमपारन के अंदर यह काफी अच्छे से काम कर रहे हैं पार्टी को काफी आगे लेकर जाने का काम भी कर रहे हैं तो ये अपडेट जो निकल कर आई है विहार से जो AI, AI, MIM पार्टी को लेकर के माजीद हुसेईन साफ विहार के दोरे पर है और पार्टी के जितने भी बड़े नेता है, चाहाँ वो पर्वक्ता है, चाहाँ वो परसिडेंट हो, चाहाँ हो वो किसी भी पद पर हो और कि कैसे हम तैयार हो सकते हैं दोहाजार पच्चीस के लिए जब बिहार का विरान सबा चुना हो उसके लिए तो यह अपडेट निकल कर आई है जो भी आगे की अपडेट होगी फिर मैं आप तक पहुचाने का कोशिप करूंगा फिर आप से मिलते हैं किसी और दिन किसी और वी